नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Amit Kumar Jha हूं और मैं एक consultant urologist and kidney transplant surgeon हूं। अपने बीते कई वीडियोस में हम बीमारियों के बारे में बात करते रहते हैं। इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे एक पॉजिटिव बात के बारे में, प्रिवेंशन के बारे में, किडनीज के लिए क्या-क्या चीज़ें हमें करनी चाहिए जिससे हमारी किडनी हेल्दी रहे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं सात ऐसे स्टेप्स के बारे में बताऊंगा जो कि हमारे किडनीज को हेल्दी रखने में सहायक भूमिका निभाते हैं। दोस्तों, किडनी फेलियर के मरीज, एंड स्टेज रीनल डिजीज के मरीज की संख्या ऑल ओवर द वर्ल्ड बढ़ती जा रही है। आपने सुना होगा कोई ना कोई रिलेटिव जो है डायलिसिस पे आ गया, फिर उसको किडनी ट्रांसप्लांट की ज़रूरत पड़ रही है। इस स्थिति से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, इस वीडियो में हम वही डिस्कस करेंगे। तो किडनी फेलियर की अगर बात करूं तो इसमें कुछ मुख्य बीमारियां जैसे diabetes mellitus, specially type two diabetes, मधुमेह की बीमारी, इसका सबसे बड़ा लीडिंग कॉज है। इसके बाद आते हैं हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर, कुछ कंजेनाइटल डिजीजेस, जन्मजात बीमारियां, उसके अलावा ग्लोमेरुलर डिजीजेस होती हैं, उसके अलावा महिलाओं में बार-बार यूरिन के जो इन्फेक्शन होते हैं, इनसे भी किडनी फेलियर की प्रॉब्लम्स होती हैं। तो इसके प्रिवेंशन में भी इन्हीं डिजीजेस को अगर हम कंट्रोल कर लें अच्छी तरह तो भी आधे से ज़्यादा किडनी डिजीज जो है प्रिवेंट हो सकते हैं। मसलन आपको अगर मधुमेह की बीमारी है तो अपने एंडोक्राइनोलॉजिस्ट से मिलके या फिजिशियन से मिलके इसका सही समय पे, नियमित टाइम पे जांच कराते रहिए। कई लोग डायबिटीज़ की दवा चालू हो जाती है, फिर सालों तक उसी दवा को कंटिन्यू रखते हैं, शुगर का कंट्रोल अच्छा है कि नहीं वो समझने की कोशिश नहीं करते। तो डायबिटीज़ के मरीजों को समय-समय पर अपने शुगर की जांच करना और अपने फिजिशियन से मिलकर अपनी दवा को एडजस्ट करवाना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसी तरह से हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए भी है, वो भी अपने ब्लड प्रेशर को एटलीस्ट वीक में एक बार चेक करें और अगर उसमें कोई चेंजेस आ रहे हैं तो अपने फिजिशियन से मिलके अपनी दवाइयों को ठीक कराएं। इसके अलावा जिन महिलाओं को बार-बार यूरिन के इन्फेक्शन होते हैं उनको अपने यूरोलॉजिस्ट से मिलकर इसके सही कारण का पता लगाना चाहिए ताकि इसका कोई परमानेंट सोल्यूशन हो सके, बार-बार ये इन्फेक्शन ना हो और आप किडनी डैमेज की स्थिति तक ना पहुंचे। तो ये हो गई पुरानी बीमारियों के बारे में। दूसरा जो मेन चीज़ है किडनी हेल्थ के लिए वो है आहार यानी डाइट। डाइट में कुछ बिंदु ऐसे हैं जिन पे मैं प्रकाश डालना चाहूँगा। सबसे पहले तो डाइट में जो नमक की मात्रा है ये गाइडलाइंस के मुताबिक 2.3 ग्राम से अधिक 24 घंटे में नहीं होनी चाहिए। अब मैं जानता हूँ कि ये 2.3 ग्राम नापना बहुत ही मुश्किल है, स्पेशली नमक हम खाने में मिलाकर मिक्स करके लेते हैं तो हमें पता नहीं चलेगा। तो इसकी मोटी गाइडलाइन सिर्फ इतनी है कि अगर आप टेबल सॉल्ट का इस्तेमाल ना करें, यानी ऊपर से नमक ना छिड़कें खाने में, जो दाल सब्जी में मिलकर नमक आ गया वही लें। उसके अलावा कुछ पर्टिकुलर हाई सॉल्ट वाली प्रोडक्ट्स जो नहीं लें, जैसे कि अचार, जैसे कि पापड़, जैसे कि सोया सॉस, चाइनीज़ फूड, इस तरह की चीज़ें अगर आप कम ले लेंगे तो फिर आपका नमक जो है 24 घंटे की रिक्वायरमेंट जो है वो कम ही रहेगी। इसके अलावा मैं बात करूं तो रिफाइंड शुगर का इस्तेमाल, यानी कि केक्स, पेस्ट्रीज, मिठाइयाँ, इस तरह की चीज़ें जो हैं वो कम से कम मात्रा में लेनी चाहिए। उसके अलावा कार्बोहाइड्रेट जो भी आप ले रहे हैं वो साधारण कार्बोहाइड्रेट लेने की जगह अगर आप ब्राउन राइस का इस्तेमाल कर सकते हैं, होल व्हीट का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे पुराने ज़माने में आटा पीसा जाता था तो गेहूं को अपनी छिलके के साथ पीसा जाता था, तो वो प्रक्रिया अगर करते हैं तो फिर जो है हमारे किडनी की ही हेल्थ नहीं, हमारे गट की हेल्थ यानी इंटेस्टाइन की हेल्थ भी अच्छी रहती है। इसके अलावा सैचुरेटेड फैट्स यानी कि डालडा, बटर और तला हुआ खाना, जो स्पेशली वो खाना जो बार-बार तला जाता है यानी जिसमें ट्रांस फैट्स होते हैं, इस तरह के फैट्स को कम से कम मात्रा में लेना चाहिए। फल अगर आप खा रहे हैं तो फलों का जूस गाड़ कर मत पीजिए, साबुत फल खाइए, उससे आपको बहुत तरह के फाइबर भी मिलते हैं जिससे हमारी किडनी हेल्थ अच्छी रहती है। इसके अलावा दूध और डेयरी प्रोडक्ट्स की अगर बात कर रहे हैं तो उसमें एकदम फुल क्रीम वाला मिल्क ना लें, उसकी जगह लो फैट या फैट फ्री मिल्क का इस्तेमाल आप करें। नॉन वेजिटेरियन फूड अगर ले रहे हैं, ले सकते हैं, हफ्ते में एक या दो बार तक ही इसको सीमित रखें और इसको फ्राई करके खाने की जगह इसको ग्रिल या बेक करके खाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये आहार से रिलेटेड कुछ बातें थी जो किडनी हेल्थ के लिए थी। अब आइए जानते हैं और क्या स्टेप्स हम ले सकते हैं। एक्सरसाइज और बॉडी वेट का मेंटेनेंस। एक्सरसाइज जो है हफ्ते में 3 बार 30 मिनट्स या उससे ज़्यादा एक्सरसाइज अगर आप कर लेते हैं तो आपके किडनी हेल्थ के लिए नहीं, कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ के लिए भी ये बहुत लाभकारी सिद्ध होता है। इसके अलावा रिसर्च में ऐसा पाया गया है कि जो लोग 7 से 8 घंटे की नींद रोज़ लेते हैं उनकी किडनीज दूसरे लोगों के कंपैरिजन में जो कम नींद लेते हैं उनके कंपैरिजन में जो ज़्यादा नींद लेते हैं, 7 से 8 घंटे की नींद तो लेते ही हैं, उनमें किडनीज ज़्यादा हेल्दी पाई गई हैं।
इसके अलावा अगर आप धूम्रपान करते हैं तो धूम्रपान से बचें। धूम्रपान एक नोन रिस्क फैक्टर है किडनी डिजीज़ के लिए, तो इसको भले ही वो किसी भी फॉर्म में हो। कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि हम सिगरेट नहीं पीते, हम पान मसाला खा लेंगे, टोबैको खा ले, पान में मिक्स करके ले लेंगे तो उससे हमें कुछ होगा नहीं। टोबैको किसी भी फॉर्म में हो, वो किडनी हेल्थ के लिए नुकसानदेह ही है, इससे आपको अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा जो लोग अल्कोहल का इंटेक करते हैं, अल्कोहल इंटेक हालांकि रिसर्च में देखा गया है कि एक या दो ड्रिंक प्रतिदिन इतना कोई नुकसान किडनी हेल्थ के लिए नहीं करता, लेकिन ये एक हैबिट फॉर्मिंग चीज़ है। वो हमेशा एक पर्टिकुलर अमाउंट पर आदमी रुकता नहीं, धीरे धीरे इसकी आदत लग जाती है और ये बढ़ती रहती है। तो जितना हो सके इसको अवॉइड करना चाहिए। तो ये कुछ मुख्य बातें हैं। इसके अलावा जब भी आप अपना डाइट वगैरह लेते हैं तो आपकी जो वीकली डाइट है उसका एक लेखा जोखा जरूर रखिए, ताकि आपको पता चले कि हम किन किन बातों पे मतलब हम लैक कर रहे हैं, ताकि अगले हफ्ते फिर हम इसको सुधार सकें। बाकी किडनी के लिए एक एनुअल हेल्थ चेकअप कराना अच्छा रहता है, specially after forty years, so that कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो वो अर्ली पकड़ में आ सके। किडनी डैमेज का सबसे पहला इंडिकेशन जो है वो यूरिन में प्रोटीन जाना होता है। तो जब भी आप हेल्थ चेकअप कराएं तो यूरिन में प्रोटीन की मात्रा, स्पेशली माइक्रो एल्बुमिन की मात्रा अगर नपवा सकते हैं या वो टेस्ट करवाएं तो वो हमेशा किडनी के अर्ली डैमेज का संकेत देता है और इससे फिर आप नेफ्रोलॉजिस्ट से मिलकर इसको टाइम पे सही करवा सकते हैं। तो इस वीडियोस में इतना ही, धन्यवाद।